जय हिंद दोस्तों, welcome to we make sure. मेरा नाम है गैरी और आप मुझे अपने शॉपिंग मेंटोर या शॉपिंग गाइड भी कह सकते हैं। Because मैं अपने शॉपिंग एक्सपीरियंस के भी पे पूरी कोशिश करता हूँ आप सबकी हेल्प करने में, एक अच्छी शॉपिंग करने में। सो, आज हम अनबॉक्स एंड रिव्यू करने वाले हैं बहुत ही ट्रेंडिंग में चल रहे चिप्स, pringles chips. तो मुझे इसका प्राइस amazon से एक सौ पंद्रह रुपये पर पीस का पड़ा, बट अनफॉर्चुनेटली अगर आप इसे सिंगल पीस या फिर कहने का मतलब है कि अगर आपका चेकआउट अमाउंट 500 से कम का होता है तो आपको सिक्सटी रुपीज़ तक डिलीवरी चार्जेस पे करने पड़ सकते हैं। बट मैंने कुछ और प्रोडक्ट्स ऐड किए थे, 500 से ऊपर की शॉपिंग की, तो मुझे डिलीवरी चार्जेस नहीं पड़े। तो इसके ढेर सारे बहुत सारे फ्लेवर्स हमें online एंड ऑफलाइन स्टोर्स में देखने को मिल जाते हैं। तो बेसिकली मैं आज इसके टू जो वेरिएंट्स हैं मैं वो कवर करने वाला हूँ, जैसे कि first of all peri peri and second one is masala tadka. तो इनका टेस्ट कैसा है, अच्छा है या नहीं, और इसके अलावा अगर कोई जानकारी है तो क्या है, तो सारी बातें आगे Unboxing के साथ साथ आपके साथ शेयर करूंगा and definitely I will make you sure. Alright, तो finally we have seen our four Pringle pack. तो ऐसी है कुछ इसकी पैकेजिंग, मैंने अभी खोले नहीं है, अभी आप लोगों के सामने ही इसे मैं अनबॉक्स करूंगा। तो चलिए अब जल्दी से इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। सुपर बॉक्स ओपन करने पर इसका कुछ ऐसा है, इसके ऊपर ना एक प्लास्टिक का कैप टाइप होता है, तो यहाँ पे मुझे लगता है कि वो मिसिंग है। तो ऐसा क्यों है और बाकियों के ऊपर है कि नहीं है वो हम अभी देखेंगे। तो फ़िलहाल के लिए मैं आपको इसके बॉक्स की और इसकी पैकेजिंग की आउटलुक दिखा दूँ। इसके ऊपर हमें क्लियरली विजिबल है मसाला तड़का और इसके पीछे हमें इसकी nutrition value and weight and price mentioned है। 102 ग्राम्स यानी कि 102 ग्राम्स का है, इंक्लूडेड इट्स बॉक्स। ये मुझे थोड़ी सी ज़्यादती लगती है कि इसका बॉक्स काफ़ी हैवी है और इसके हिसाब से चिप्स की जो क्वांटिटी कम हो जाती है। तो देखेंगे कि बाकी बॉक्स के ऊपर हमें प्लास्टिक की जो कैप है वो मिलती है, बट एक के ऊपर मिसिंग है। चलो खैर कोई बात नहीं है, हमें उससे क्या ही करना है। तो मेरे पास टू फ्लेवर्स हैं जैसा कि मैंने बताया था, first is peri peri and second one is masala tadka. तो पेरी पेरी जो टेस्ट है वो एक्चुअल में फॉरेन कंट्रीज़ में थिंग्स नाम की एक चिप्स है पेरी पेरी। वैसे तो साउथ इंडियन में भी कई टाइप के चिप्स हमें मिलते हैं, आप amazon में जाके पेरी पेरी इसे सर्च कर सकते हैं। तो पेरी पेरी एक्चुअल में नो साउथ अमेरिकन की एक चिली है, जैसे आ, हमारे इंडिया में शिमला मिर्च होती है, बट एक्चुअल में वो कड़वी नहीं होती है, बट उसके पीछे जैसे मिर्ची लगाया जाता है ना शिमला मिर्च, तो वैसे ही इसका कुछ मुझे लगता है कि टेस्ट होने वाला है।
तो अगर मैं दोनों बॉक्स को कंपेयर करूँ तो दोनों का वेट एंड प्राइस सेम ही है, एक सौ पंद्रह रुपये। तो ओवरऑल सब कुछ इसका सेम है, बस मुझे लगता है कि टेस्ट का ही जो है डिफरेंस होने वाला है। तो मैं जल्दी से इसकी जो पैकेजिंग हटा लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि इसके बॉक्स में कितनी चिप्स हमें मिली है। तो दोनों की ऑलमोस्ट क्वांटिटी मुझे सेम ही लग रही है। तो फ़िलहाल के लिए मेरे पास मशीन तो नहीं है, बट मैं आपको एज़ पर डिस्क्रिप्शन आपको मैं बता दे रहा हूँ। तो दोनों की चिप्स आप देख सकते हैं, बिल्कुल ही पतली है पापड़ के जैसी। तो मैं आपको बता दूं, मुझे पेरी पेरी का टेस्ट इतना ज़्यादा पसंद नहीं है, बट फिर भी मैंने इसे ऑर्डर किया बिकॉज मैं देखना चाहता था कि क्या तो लेस से कंपेयर करूँ तो इसके ऊपर जो मसाला पाउडर होता है ना, वो उसमें बहुत ही लाइट लाइट रखा गया है और चिप्स की जो थिकनेस होती है वो भी काफ़ी लाइट लाइट रखी गई है। तो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेसिव है और आपको पसंद आने वाली है, मुझे भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। तो अगर मैं आप बात करूँ इसके इंग्रेडिएंट्स की, तो इसमें आपको डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन इंग्रेडिएंट्स ही मिलने वाले हैं, potatoes, rice flour, cornflowers etcetera. So इसका टेस्ट मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा एज़ कंपेयर टू लेज़। उसको टेस्ट में भी टक्कर देता है और उसको प्राइस में भी टक्कर देता है। मसाला तड़का का टेस्ट ऐसा है जैसे हम इंडियन मसाला जो टेस्ट उसका ब्लू कलर वाला जो पैक होता है लेज़ का, उसके जैसा ही है, बट उससे थोड़ा लेस स्पाइसी है और टेस्ट आपको कहीं ना कहीं वो वाला देता ही है। और पेरी पेरी का टेस्ट जो है लेज़ में इसका टेस्ट अभी तक मैंने नहीं चखा है, अगर है तो मैंने नहीं चखा है। हाँ, बट हो सकता है आप में से कम को ही इसका पेरी पेरी टेस्ट पसंद आई, मुझे उतना वैसे पसंद नहीं है, बट pringles ने इसे टेस्टी बना तो दिया है, बट पेरी पेरी अगर पसंद ही नहीं है तो हम कैसे ही खा सकते हैं। हाँ, अगर इसे खाएंगे तो आपको बुरा नहीं लगेगा। और मसाला तड़का का टेस्ट तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा, और मैं खा रहा हूँ तो खाता ही चला जा रहा हूँ, आप खुद को रोक नहीं पा रहे हैं। तो इसका प्राइस मुझे कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा लगा। So here is the full quantity of a pack of Pringles. तो मैंने pringles के फुल पैक को प्लेट में जो सर्व कर दिया है, आप देख सकते हैं कि एक पैक में हमें तकरीबन एक सौ दस रुपये में हमें कितने चिप्स मिलते हैं। तो लेज़ के मुकाबले ये कहीं ना कहीं काफ़ी महंगा है। हाँ, टेस्ट की बात करूँ तो टेस्ट में भी उसका जो है एक, मैं कहूँगा कि एक गुड कंपटीटर है और प्राइस में तो डेफिनेटली है ही है। तो अगर तो आप अफोर्ड कर सकते हो डेफिनेटली आप इसके लिए जा सकते हैं। बेहद ही शानदार चिप्स हैं, बहुत ही टेस्टी है और इसके ढेर सारे फ्लेवर्स, बहुत सारे फ्लेवर्स amazon पे भी आपको मिल जाएंगे, ऑफलाइन स्टोर्स पे भी मिल जाएंगे। तो मैं आपको फिर से यही कहूँगा, अगर तो आप फाइव हंड्रेड से कम की शॉपिंग करते हैं तो आप online इसे परचेज़ ना ही करें तो बेटर होगा। कोज ढेर सारी ऑलमोस्ट एक पैक के जितना आपको इसके साथ डिलीवरी चार्जेस ऐड कर दिया जाएगा।
और फ्लिपकार्ट पे मैंने इसे चेक नहीं किया, आप चेक करें तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा दीजिए कि वहाँ पर डिलीवरी चार्जेस लगते हैं या नहीं। और आपको ये वीडियो कैसी लगी और ये रिव्यू कैसा लगा मुझे बता सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप भी कुछ सजेस्ट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में सजेशन फॉर्म दिया गया, जाइए उसे भरिए। और ऐसी ढेर सारी यूनिक वीडियोस आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगी। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि एक बार आप हमारे चैनल को विजिट ज़रूर करिए और आपको डेफिनेटली पसंद आएगा। और उसके बाद आप चाहें तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you.